अस्सलाम हम chapter number seven colours of Pakistan की कॉम्प्रिहेंशन कर रहे हैं। आज हम उसमें करेंगे pronoun. What is the pronoun? A pronoun is a word that is used instead of a noun or noun phrase. Pronoun एक वो लफ्ज़ है जो कि नाउन की जगह इस्तेमाल किया जाता है। इसको Urdu में इस्म ज़मीर भी कहते हैं और ये इस्म की जगह इस्तेमाल किया जाता है। pronouns आमतौर पे जो काम pronouns हैं, जैसे ही लड़के के लिए बोला जाता है, शी लड़की के लिए। अगर एक हो तो आई और ज़्यादा लोग हों तो वी और अस कॉमनली बोले जाने वाले pronouns. We have singular pronouns and plural pronouns. इससे पता चला कि हमारे पास सिंगुलर pronouns हैं एक बंदे के लिए और प्लूरल नाउन pronouns हैं दो लोगों के लिए। इसी तरह सिंगुलर में हमारे पास आ जाता है आई, यू, ही, शी और इट. ही और शी जानदार के लिए बोला जाता है और इट गैर जानदार चीज़ों के लिए। और प्लूरल फॉर्म में हमारे पास pronouns आ जाते हैं वी, यू और दे। अब इनको हम सेंटेंसेस में यूज़ करते हैं। पहला सेंटेंस है this is my favourite painting, dash is very beautiful. अब यहाँ पे पेंटिंग जो है वो एक नाउन है और इसकी जगह हमने प्रोनाउन इस्तेमाल करना है। अब पेंटिंग जो है वो एक न्यूट्रल चीज़ है, गैर जानदार है, तो हम यहाँ पे लगाएंगे इट इज़ वेरी ब्यूटीफुल, यह बहुत खूबसूरत है। ये मेरी पसंदीदा पेंटिंग है और इट इज़ वेरी ब्यूटीफुल और ये बहुत खूबसूरत है। नेक्स्ट है हमारे पास Uzma and Asma are neighbours. उस उज़मा और अस्मा हमसाई हैं। डैश स्टडी टुगेदर। अब यहाँ पे हमारे पास जो नाउन है वो उज़मा एंड अस्मा है। अब ये क्या है, ये प्लूरल फॉर्म है और हम यहाँ पे लगाएंगे दे स्टडी टुगेदर, वो दोनों इकट्ठा पढ़ती हैं। नेक्स्ट है can dash borrow your Kashmiri dress. अब देखें यहाँ पे जो है वो कश्मीरी ड्रेस जो है वो नाउन है और एक बंदा पूछ रहा है कैन, तो can I borrow your Kashmiri dress, क्या मैं तुम्हारा कश्मीरी ड्रेस जो है वो बोरो कर सकता हूँ, तो यहाँ पे आई आएगा। नेक्स्ट है।
Umar is very busy today. Dash is preparing for the competition. यहाँ पे जो नाउन है वो है उमर, और उमर एक लड़का है, ये मेल भी है और सिंगुलर है, तो यहाँ पे हम लगाएंगे he is preparing for the competition, वो मुकाबले के लिए तैयारी कर रहा है। तो प्यारे बच्चों, पाकिस्तान का मतलब क्या? हमने एक नारे के लिए नारा लगाया था, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। इसको समझने के लिए हमें कुरान मजीद को तर्जुमे के साथ पढ़ना चाहिए। जब तक हम कुरान मजीद को तर्जुमे से समझ कर नहीं पढ़ते, हम अरबी तो हमें आती नहीं है, तो हमें पता ही नहीं चलेगा कि कुरान मजीद किस लिए है, हमें किन बातों पे अमल करना है, किन से रुकना है। तो आज से अपने ऊपर लाजिम कर लें कि आपने कुरान मजीद को तर्जुमे के साथ पढ़ना है। रोज़ की कम अज़ कम दो या तीन आयात पढ़ेंगे तो आप कुछ अरसे में पूरे कुरान मजीद तर्जुमे से पढ़ लेंगे। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।